हेलो दोस्तों, Nifty और Bank Nifty एनालिसिस का इस वीडियो पे हम मोस्टली ये देखने वाले हैं कि as per Elliott wave theory ये जो मार्केट ने ये शार्प राइज दिया तो इसके बाद ये कहाँ से ये अपना टॉप बना सकते हैं, क्या ये अपना ऑल टाइम हाई को तोड़ के और भी बहुत ऊपर जाएगा या फिर इधर से ये शार्पली एक डिक्लाइन दिखा सकते हैं। चाहे आप इसका टू आवर का टाइम फ्रेम, वन आवर का time frame, thirty minute, fifteen minutes, even five minutes और आखिरी पे वन मिनट्स पर भी जाकर देखने का कोशिश करेंगे कि ये अल्टीमेटली कौन सा पैटर्न बना रहे हैं as per Elliott wave theory. और ये सब कुछ हो जाने के बाद मैं ऑप्शंस पे आप लोगों को एक डिफरेंट स्ट्रेटेजी समझाने वाला हूँ कि इसको आप कैसे इस मार्केट पे जहाँ पर बहुत ही लो विक्स पे मार्केट चल रहे हैं तो कैसे आप भी इधर सेफली और सिक्योरली इधर पैसे कमा सकते हैं। इसका adjustment, shifting, each and everything मैं आज आपको इस वीडियो पर बताऊं। और एक हफ्ते पहले ये वाला जो ट्रेड मैंने डाला था उसका क्या प्रॉफिट हुआ, उसको कैसे मैंने मैनेज किया, each and everything I will tell you in this video, जो कोई भी इवन लो कैपिटल पर भी कर सकते हैं। तो चलिए शुरू करते हैं पहले Nifty का टू आवर का टाइम फ्रेम। तो पहले मैं Nifty का टू आवर का टाइम फ्रेम से स्टार्ट करना चाहूंगा। तो आज पहले मैं ये दिखाना चाहूंगा कि इधर ये आरएसआई के साथ ये चैनल दोनों को मिलाकर हम कैसे वेव काउंट कर सकते हैं। इससे पिछले दिन का वीडियो पर I think I have already discussed कि what should be our main count and what should be our alternate count. तो इधर ये जो आपको देख रहे हैं कि इधर मार्केट ने ये 70 जो आरएसआई का 70 का जोन होते हैं, 70 और 30, तो ये 70 के ऊपर यानी कि ओवरबॉट जोन पे मार्केट इधर चल रहा था। बट इसके बाद इस जगह के बाद से जब मार्केट ने अपसाइड जा रहे हैं, here is not that much power, यानी कि ये जो पार्टिकुलर जगह है इधर बहुत ज्यादा पावर था, जो पावर इधर तो मार्केट अपसाइड पे जा रहे हैं बट वो वाला पार्टिसिपेशन नहीं रह रहे हैं। इसका मतलब जो मार्केट का बड़े खिलाड़ी है, बड़े लोग हैं, they are not participating with the same enthusiasm as they were doing it when market was here near to that 18,400। तो जितना 18,800 या उसके करीब करीब जा रहे हैं, मार्केट का प्राइस एक्शन तो अभी भी अपसाइड का ही दिखा, दिखा रहे हैं, बट इधर अगर आरएसआई यानी कि मोमेंटम वाइज देखने का कोशिश करेंगे, ये वो बात नहीं बोल रहे हैं, ये अभी वो 70 और 50 के बीच में चल रहे हैं। तो आरएसआई जब ये 70 का मतलब ये वाला जो लाइन है और 50 का मतलब ये वाला जो लाइन है, इस दोनों के भीतर लगातार ऐसा घूमते हैं, तो इसका मतलब एक ही है, मार्केट जो है अभी भी अपना बुलिश टेरिटरी को प्रोटेक्ट तो कर रहे हैं, बट इधर से मार्केट कभी भी नीचे आ सकते हैं, यानी कि इतना शार्पली, बहुत शार्पली ऊपर चला जाएगा ये बहुत ही कम या फिर होता ही नहीं है नॉर्मली। तो ये जो है मार्केट को हमको देखना पड़ेगा कि इधर कहाँ से मार्केट अगर नीचे आएगा तो ये नीचे कहाँ तक आ सकते हैं और हमारा एंट्री एग्जिट क्या हो सकते हैं in case we are looking for a reversal even in the shorter time frame like 15 minutes, 5 minutes. इस पर भी हमको देखना पड़ेगा, जो मैं बाद में जाकर दिखाऊंगा इस वीडियो पर ही। तो इधर देखिए, इधर जो हमको क्लियरली आई थिंक दिख रहे हैं, इससे पिछले दिन I think we have already discuss कि मार्केट इधर क्या कर रहा था कि ये जो है इट लुक लाइक कि ये वन टू, ये अगर थर्ड है तो ये फोर्थ वेव हो रहा था एंड देन फिफ्थ के लिए जाएगा। वी हैव ऑलरेडी डिस्कस्ड जब मार्केट इस जगह पर था 18,500 और मार्केट ने अल्टीमेटली 18,700 एंड समथिंग तक मार्केट इधर तक चला गया। तो इसके बाद से मार्केट ये जो अप साइड पे चला गया, तो इसके बाद नेक्स्ट पॉसिबल मूव क्या हो सकते हैं? मुझे जो लग रहा है कि मार्केट पे अभी ये अप साइड के लिए जो भी पोजीशन है उसको धीरे धीरे बुक कर लेना चाहिए, because market here is showing some kind of a divergence. Okay, तो इधर से जो कॉल बाय होते हैं वो आपको तभी जब सबसे ज्यादा प्रॉफिट देते हैं जब मार्केट में मोमेंटम रहे, बट इधर मोमेंटम बहुत ही कम है तो market might be going higher. इधर से मे बी सपोज के ऐसा चला भी गया तब भी we should protect our profits. लेकिन अगर आप चैनल वाइज देखेंगे तो मार्केट अभी भी अपना चैनल के अंदर ही लग रहे हैं, तो इसका मतलब एक ही है कि मार्केट इधर से जब तक इस चैनल को ब्रेक नहीं कर रहे हैं तो हमारे लिए कोई कॉन्फर्मेशन या फास्ट कॉन्फर्मेशन नहीं है कि मार्केट इधर से चैनल वाइज अपना डायरेक्शन जो है वो चेंज कर चुके हैं। ये मुझे अभी के लिए नहीं लग रहे हैं, जब तक इस चैनल को ब्रेक ना करेगा तब तक ये कोई कॉन्फर्मेशन नहीं देगा। तो चलिए Bank Nifty को देखते हैं। इधर Bank Nifty का भी टू आवर का टाइम फ्रेम पे अगर आप चा-, देखना चाहेंगे तो इधर भी मार्केट वही बोल रहे हैं जो I think we have already discussed कि इधर से मार्केट एक डाइवर्जेंस दिखा रहे हैं टू आवर का टाइम फ्रेम पे। उसके साथ साथ और भी जो भी आप देखना चाहेंगे इधर, जैसे कि हमने पिछला दिन डिस्कस किया था कि इधर से क्या हो सकते हैं, some kind of a diagonal it can form. ये हमने पिछला दिन का ये वाला जो वीडियो है, इस वीडियो पर ही ऑलरेडी वी हैव डिस्कस्ड, ये जो एक दो दिन पहले का जो वीडियो है इधर आई थिंक हमने डिस्कशन किया था कि मार्केट इधर से एक डायगोनल बनाने का कोशिश कर रहे हैं और देन इधर से एक फॉल भी दिखा सकते। तो अभी के लिए फिलहाल आप अगर इधर से एक ट्रेंड लाइन ड्रॉ करेंगे तो मार्केट अभी भी इस ट्रेंड लाइन को होल्ड तो कर रहे हैं, तो मे बी एक पॉसिबिलिटी है कि मार्केट अगर ये वाला जो लो है इस लो को मार्केट अगर होल्ड करेगा तो देन में भी मार्केट एक अप मूव दिखा सकते हैं और ये वाला जो हाई है इसको ब्रेक अभी भी कर सकते हैं। बट इसका चांस जो है ये अभी मुझे कम लगने लगा है। तो मुझे लग रहा है कि आने वाले एक दो दिन के अंदर, यानी कि कल हो या मंडे हो या ट्यूसडे, मतलब मार्केट इधर से थोड़ा फॉल करना चाहिए, यानी कि शॉर्टर टर्म पे ट्रेंड जो है वो अभी के लिए बियरिश मुझे लग रहे हैं। तो नॉर्मली जो ये डायगोनल पे जब मैं अपना शुरुआती दिनों पे ट्रेड करता था और लॉस भी करता था बहुत बड़ा बड़ा, तो देन मुझे जो कुछ सीख मिला जो अपना पैसा खो के, वो लेसन मैं आपके साथ शेयर करना चाहूंगा कि नॉर्मली ये जो डाइवर्जेंस दिखाते हैं बट फिर भी मार्केट कब ये शार्पली अपसाइड जा जो हमको अभी के लिए लग भी नहीं रहा, वो तभी पॉसिबल होते हैं नॉर्मली जब इधर से फिर से कोई फ्रेश बायर चले आए। ओके, बट अभी के लिए वो मुझे नहीं लग रहे हैं। नॉर्मली आफ्टर सच डाइवर्जेंस, जब ऐसा डाइवर्जेंस कंटिन्यूअस डाइवर्जेंस, यानी कि इससे ये वाला नीचे हो गया, इससे ये वाला और नीचे है, इससे ये और नीचे है और इससे ये और नीचे है, यानी कि इधर से कंटिन्यूअसली मार्केट डाइवर्जेंस दिखा रहे हैं। तो इसका मतलब ये नहीं कि मार्केट एग्जैक्टली इधर से ही घूम जाना चाहिए था पूरा, ऐसा नहीं होगा। नॉर्मली क्या होते हैं कि मार्केट एक ऐसा रिवर्सल लेते हैं, ऐसा रिवर्सल लेगा then market can again go up, ये एक पॉसिबिलिटी हो सकती है। तो अभी के लिए मार्केट ये वाला एक एक्सपेक्टेशन करना चाहिए, चाहे वो इस हाई को तोड़ने के बाद भी आ सकते हैं या फिर उससे पहले ही आने का चांस अभी के लिए जो भी मार्केट का डिफरेंट इंडिकेटर्स के माध्यम से अगर आप देखें, प्राइस एक्शन के माध्यम से देखें, तो all is saying only one thing कि market can reverse in the shorter time frame at the least. Higher time frame पे क्या होगा we will discuss, but shorter time frame अभी के लिए जरूरी है। तो वही मुझे लग रहा है कि Bank Nifty भी इधर से काइंड ऑफ एन डायगोनल बना रहे हैं and it can fall from here. Specially अगर ये वाला हाई को मार्केट प्रोटेक्ट करेगा तो इधर से मार्केट शार्पली फॉल कर सकते हैं थोड़ी देर तक, जो हम 15 मिनट 5 मिनट पे जाकर डिस्कशन और भी करेंगे। तो इन सच सिनेरियो हमारा जो गलती होते हैं, हम जो गलती करते हैं वो ये है कि हम बहुत पहले से ही एक काम करते हैं कि इधर से पुट बाई कर लेते हैं या इधर से हमको देखना है कि इधर ये अगर काइंड ऑफ ए डायगोनल बन रहे हैं, मान लेते हैं कि एक डायगोनल है तो ये डायगोनल है तो डायगोनल के अंदर 5 वेव होते हैं, राइट, 1 2 3 4 5। तो ये फोर्थ वेव के नीचे जब तक मार्केट आकर कोई क्लोजिंग ना दे रहे हैं या फिर नहीं आ रहे हैं तब तक हमको होल्ड करना है। इसके बाद से हम शॉर्टर टाइम फ्रेम जैसे कि 5 मिनट 1 मिनट पे जाकर इधर से सेलिंग करने का कोशिश कर सकते हैं या पुट बाइंग का। उससे पहले मुझे नहीं लग रहा कि इधर कुछ करने का जरूरत है या कर सकते, जब तक इस हाई को और ये वाला जो लो है जिसको मैं डायगोनल के अंदर का फोर्थ वेव मार्क कर रहा हूँ, इस दोनों वेव के अंदर मार्केट चल रहे हैं। It should be our almost no trading zone, यानी कि हायर साइड पे लगभग 44,485 और लोअर साइड पे 43,722। ये दोनों जो लाइन है इसके भीतर मार्केट अगर घूमेगा we should not sell for the down side. तो अभी चलिए एज पर इचिमोकू भी देखते हैं कि Nifty और Bank Nifty क्या कर रहे हैं। इचिमोकू वाइज भी इधर देखेंगे तो मार्केट अभी भी ये जो कीजून लाइन है, कीजून लाइन के ऊपर ही है, तो अभी भी मार्केट 2 आवर का टाइम फ्रेम पे looking to hold its bullish territory, but जैसे कि मैं दिखा रहा था कि ये अभी भी डाइवर्जेंस दिखा रहे हैं, तो इधर से मार्केट फॉल करेगा तो ये वाला जो क्लाउड है ये क्लाउड का अप साइड एक support होगा और ये डाउन साइड जो है ये दोनों हो सकते हैं हमारे लिए एक अच्छा खासा सपोर्टिंग लेवल। तो डाउन साइड पे ये 18,368 या इसके करीब करीब तक ये मैक्सिमम आ सकते हैं अभी के लिए, ये मुझे लग रहे हैं। और सेम चीज अगर आप Bank Nifty पर भी देखना चाहेंगे तो Bank Nifty पर भी मोर और लेस सेम है, अपना जो क्लाउड है ये प्रोटेक्ट कर रहे हैं। बट एज पर इचिमोकू ये जो क्लाउड होते हैं ना, ये क्लाउड देखिए इधर बहुत ही पतला हो गए। जब क्लाउड मोटा रहते हैं ऐसा कुछ या इधर जैसा कि था, तो इसका मतलब trend is much stronger. But जब क्लाउड पतले हो गए इसका मतलब market can easily break this cloud. तो इसीलिए मैं पिछले दिन का वीडियो पर ही आप लोगों के साथ डिस्कशन कर रहा था कि मार्केट पे अगर Bank Nifty इधर से डायगोनल जैसा कोई शेप बना रहे हैं तो Nifty को लेकर ही वो गिरेगा। ऐसा नहीं हो सकता कि Nifty इधर से और भी ऐसा अप साइड पे शार्पली चला जाएगा और Bank Nifty शार्पली डाउन, ऐसा नहीं होगा। और अल्टीमेटली वही कर रहे हैं। और पिछले कुछ दिन पहले से ही जो मैं एकदम वेरी बेसिक चीज दिखा रहा था टाइम प्रिंसिपल का, कोई खास या बहुत जटिल जो थ्योरीज है उसको मैंने डिस्कशन नहीं किया। इधर बस एकदम वेरी सिंपल strategy कि ये है कि ये जो है, ये सपोज कि ये जो है, ये अगर सेकेंड वेव है डायगोनल के अंदर, तो ये थर्ड शार्पली नहीं गया, 100% का लेवल को प्राइस वाइज टच भी नहीं किया, तो it might not be an impulse, it might be a diagonal. तो मार्केट ने अल्टीमेटली वही करते हुए मुझे नजर भी आ रहे हैं। तो टाइम कॉन्सेप्ट के माध्यम से भी आप इसको देख सकते हैं कि जब भी जहां पर भी मार्केट शार्पली अप साइड या डाउन साइड नहीं जा रहे हैं तो इसका मतलब market might be showing its corrective characteristic जो इधर डायगोनल के अंदर मिलते हैं। तो मार्केट वही कर रहे हैं, तो ये वाला जो क्लाउड है इसके नीचे आ जाएगा, तो ये cloud will act as a resistance. तो ये हमारे लिए एक मेजर तब resistance बन सकते हैं। और तो आने वाले कुछ दिन तक अगर हम देखेंगे तो Nifty Bank Nifty लुक्स की a bit on the down side, मतलब इधर शॉर्टर टर्म पे मार्केट डाउन साइड पे जा सकते हैं, ये मुझे लग रहे हैं। तो अभी चलिए Nifty का 30 मिनट्स पे देखते हैं। अगर Nifty का 30 मिनट्स पे आप देखेंगे तो इधर एक चीज आपको दिखेगा कि इधर ये वाला जो जगह है जिसको मैं पहले मार्क कर रहा था 1 2 3, तो ये आपका 4 है, तो ये 5 के अंदर 5 सब वेव नहीं है। तो एक पॉसिबिलिटी ये हो सकते हैं कि इधर से ये ऊपर चले जाए और अपना फिफ्थ वेव कंप्लीट करके गिरे, ये एक पॉसिबिलिटी हो सकते हैं। और दूसरा पॉसिबिलिटी हो सकते हैं जो वो होगा कि fourth wave might be ending here, तब जाकर ये मे भी आपका 1 2 3 4 5 ये हो गए हैं and then market is falling from here. तो इधर दो पॉसिबिलिटी या दो काउंट हो सकते हैं जो मुझे नजर आ रहे हैं कि ये 1 2 ये 3 हो रहा होगा, ये अगर आपका फोर्थ है तो ये 5 के अंदर का 1 2 3 हुआ है, अभी 4 5 करके जाना बाकी है, ये एक और पॉसिबिलिटी है। और दूसरा अगर कोई पॉसिबिलिटी है it shows कि ये 1 ये 2 ये 3 इधर तक सेम है, थर्ड पे गैप्स भी है जैसे कि हमने डिस्कशन किया था। और फोर्थ जो है इस काउंट पे fourth might be happening here and ये फिफ्थ होने के बाद मार्केट इधर से फॉल कर रहे हैं। तो ये दोनों काउंट ही हो सकते हैं जो मुझे लग रहे हैं। तो इधर मुझे ज़्यादा लग रहे हैं कि ये अगर हाई को होल्ड करके इधर से नीचे गिर सकते हैं, इसका चांस मुझे ज़्यादा लग रहे हैं, क्योंकि मार्केट को पिन पॉइंट एक्यूरेसी से over perfection in the marking ये सब करने का जरूरत नहीं है। इधर से मार्केट का डायरेक्शन शॉर्टर टर्म पे चेंज हो रहे हैं, यही मेरा ओवरऑल बोलना है। तो अभी चलिए Nifty बैंक का 30 मिनट्स का चार्ट को थोड़ा देख। इधर Bank Nifty का जो 30 मिनट्स का चार्ट है, इधर भी आप अगर देखेंगे, जो मैं डायगोनल की बात बोल रहा था मोरल सेम ही है। तो ये डायगोनल को अगर हम मार्क कर रहे हैं तो डायगोनल के अंदर three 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 sub wave normally होते हैं। तो तब जाकर ये जो बड़ा वाला जैसे कि टू आवर या वन डे का टाइम फ्रेम पे अगर आप Bank Nifty को देखेंगे, तो मैं इधर आप लोगों को दो पॉसिबिलिटी इससे पहले बोल रहा था कि ये जो है इधर Bank Nifty का थर्ड हो गया मे बी, तो ये हो सकता है आपका फोर्थ या ये भी फोर्थ हो सकता। तो ये वाला जो फोर्थ है it looks correct, क्योंकि तब जाकर ये थ्री, फिर ये जो है इधर से ए बी सी करके थ्री, मतलब ये वेव वन के अंदर जो तीन वेव होते हैं जिसको हम ए बी सी मार्क करते हैं, तो वो इस पॉइंट को हम फोर्थ मानेंगे, तभी जाकर ये वन टू लग रहा है। तो this is what it is looking. And फिर ये जो है ये वन टू थ्री फोर के बाद ये जो फिफ्थ वेव है it looks some kind of an failure wave, यानी कि ट्रंकेटेड वेव। तो ये थर्ड वेव के ऊपर जब तक नहीं गया, यानी कि इधर से अगर ऊपर गया then fall किया तो अच्छी बात है, बट इधर मुझे वो सिनेरियो नहीं लग रहे हैं। अब क्यों नहीं लग रहे हैं, लॉजिक क्या है, चलिए वो देखते हैं। लॉजिक ये है कि ये जो फिफ्थ वेव है, इस फिफ्थ वेव के अंदर जो मुझे दिख रहे हैं it looks some kind of कि ये जो है ये मे भी एक पॉसिबिलिटी है कि ये ए, ये बी, ये सी हो गया, यानी कि ये फिफ्थ वेव इधर ही खत्म हो गया और सी के अंदर एक काइंड ऑफ एन डायगोनल दिख रहे हैं। तो ये वाला जो हाई है इसको मार्केट नहीं तोड़ेगा, तो इस हाई के ऊपर जाने का कोई सवाल ही नहीं रहता। तो इसीलिए इधर जो मुझे लग रहा है कि मार्केट हैज ऑलरेडी फॉर्म्ड, अपना जो टॉप है शॉर्टर टर्म पे एक हो सकते हैं, फॉर्म कर चुके हैं, and then market will look kind of an A B C, market will fall from here. This is what I am currently expecting कि मार्केट जो है ऑब्वियसली इस फॉल का मतलब ये नहीं कि मार्केट कल भी एकदम धड़ाम से ऐसा गिरेगा, ऐसा जरूरी नहीं है। मे बी मार्केट आज ये फॉल किया, थोड़ा अप साइड जाएगा, फिर फॉल करेगा, ये जो नॉर्मल मूवमेंट होते हैं वही दिखना चाहिए। तो ये Bank Nifty पर मुझे लग रहे हैं, और जैसे कि मैंने इधर जो भी दिखाना था वो भी मैंने दिखा दिया कि डाइवर्जेंस वगैरह, तो सेम चीज मुझे लग रहे हैं। तो अभी चलिए Nifty का और Bank Nifty का फाइव मिनट और वन मिनट पे ये जो भी इधर मूवमेंट हो रहे हैं वो देखते हैं। ये Nifty का फाइव मिनट का चार्ट है, इधर फाइव मिनट का चार्ट पे अगर आप देखना चाहेंगे तो जो ऐसे कि मैंने पिछले दिन वन मिनट पर भी दिखाया था कि ये वन है, ये आपका टू है, तो ये थर्ड होगा, ये फोर्थ है और ये फिफ्थ हुआ। और ये थर्ड पे जब मार्केट था, I think you can see कि इधर मार्केट ने एक सेवेंटी आर एस आई का जो लेवल है इसके ऊपर चला गया था, बट इधर इससे थोड़ा कम हो गया, यानी कि kind of an divergence market ने बनाया एंड then धड़ाम से गिर गया। ओके, तो इसीलिए इधर से मार्केट जो है ये नीचे चले आए और ये जो फिफ्टी का लेवल है आर एस आई का इससे भी नीचे चले आए। तो इसका मतलब बस एक ही है कि इधर से मार्केट जो है ये शॉर्टर टर्म यानी कि five minute, one minute, three minute ये सब पे अभी के लिए लुक्स बियरिश। तो अभी हम आ गए Nifty बैंक का वन मिनट का टाइम फ्रेम पे। इधर मार्केट क्या कर रहा था चलिए वो दिखाता हूँ। देखिए इधर जो मुझे I think दिख भी रहा है, it was I mean quite clear कि इधर मार्केट ने क्या करने का कोशिश कर रहा था, वही जो मैं दिखा रहा था more or less same kind of an thing कि ये जो है ये काइंड ऑफ ए डायगोनल जैसे शेप बना रहा था एंड then market इधर से फॉल करने का कोशिश किया। और इधर डायगोनल के अंदर जो पांच सब वेव होते हैं वन टू फिर ये थर्ड फोर्थ फिफ्थ, तो ये जो फोर्थ वेव होते हैं I always say कि ये fourth wave is very very important, right. तो ये जो फोर्थ वेव होते हैं इस फोर्थ वेव के अंदर जब तक मार्केट था, मार्केट ने इधर एक support लिया, ऊपर गया and then again fell from here. तो ये जो फोर्थ वेव का जो, चाहे आप वन मिनट पे कीजिए फाइव मिनट्स पे कीजिए, ये फोर्थ वेव का जो लो पॉइंट है, इस लो पॉइंट या एंडिंग पॉइंट एक्चुअली वो होते हैं हमारे लिए बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट। इससे नीचे जब मार्केट चला आया तो इसका मतलब market can sharply fall from this particular place. और मार्केट ने वही किया, चाहे आप Nifty पे देखें, Nifty बैंक पे देखें, मार्केट ने मोर और लेस वही किया एंड then sharply इधर से जो भी आज इसने किया काइंड ऑफ एन ए और वन बनाया एंड then ये टू और बी एंड then ये थ्री और सी के लिए मार्केट ने नीचे चले आए। तो it looks some kind of one two, ये जो है इधर I think it was very much clear कि थ्री फोर फाइव ये मिलाकर आपका ए और वन, फिर जो है ये आपका इधर से इधर तक ए बी सी करके टू और B and then again from particular this point it looks कि वन टू थ्री फोर हुआ है, फाइव होगा। Now it looks something like that, okay. तो ऐसे ही कुछ करने का कोशिश कर रहे हैं Bank Nifty भी अगर आप देखना चाहेंगे तो। और फिन Nifty पर भी अगर आप वन मिनट का टाइम फ्रेम पे देखेंगे तो मोर और लेस एग्जैक्टली सेम किए हैं कि ये वन टू थ्री वही four five then kind of an A B C then again one two ये थ्री ये फोर फाइव ऐसा कुछ करने का ये कोशिश कर रहे हैं। तो ये bank Nifty fin Nifty more or less doing the same thing, कोई खास अलग कुछ नहीं कर रहे हैं। तो अभी चलिए आखिरी पे हम देखते हैं कि इन सच सिनेरियो जब मार्केट का भिक्स बहुत ही लो है, मार्केट में मूवमेंट नॉर्मली बहुत ही कम हो रहे हैं और मार्केट पे भिक्स जो है अगर आप देखेंगे तो लगभग ग्यारह दस इसके आसपास चले आए हैं, तो हमको ऑप्शन का कौन सा स्ट्रेटेजी अप्लाई करना चाहिए जिससे हम सेफली एंड सिक्योरली एक अच्छा खासा अमाउंट पर मंथ या पर वीक बेसिस पे कमा सकते, इवन आफ्टर हमारा डे जॉब कुछ हो या ऐसा कुछ उसके बाद भी हम कमा सकते हैं। चलिए वो तो इधर I think आपको देख रहे हैं कि ये बस एक स्ट्रेटेजी है, इसका नाम पे मत जाइए, इसका लॉजिक समझने का कोशिश कीजिए।
पे आ गया हूँ।
देखिए ये पंद्रह जून यानी कि नेक्स्ट वीक के लिए मैंने सपोज कि इसको किया सेल और ये जो ट्वेंटी सेकेंड जून इसके लिए मैंने किया बाई, अठारह हजार चार सौ का मैंने किया सेल, जितना lot same amount of lot अठारह हजार चार सौ का ही मैंने किया बाई। और इधर भी कॉल साइड पर भी सेम है, अठारह हजार नौ सौ का मैंने किया सेल और अठारह हजार नौ सौ को मैंने किया बाई।
बट दोनों अलग-अलग एक्सपायरी पे। अब इससे क्या होते हैं कि नॉर्मली मार्केट अगर शार्पली फॉल करेगा तो इधर ये इक्कीस हज़ार का प्रॉफिट दिखा रहे हैं जो कि एग्जैक्टली इधर या इधर होगा। तो इधर मार्केट सपोज की फॉल करेगा तो मार्केट का जो भिक्स होंगे ना वो दस पंद्रह परसेंट ऐसे ही बढ़ सकते। तो बीच में ये जो आपका एक लॉस सिनारियो था वो चला गया अभी। तो मार्केट इधर या इधर मूव करेगा तो कोई खास इशू नहीं होगा, आपको प्रॉफिट होने का चांस ज़्यादा है, क्योंकि अभी देखिए ये जो है इधर इक्कीस हज़ार से बत्तीस हज़ार हो गया हमारा प्रॉफिट का सीन। इधर से अगर और मार्केट में ऐसा जाएगा तो ये प्रॉफिट भी आपका बढ़ने लगेगा और प्रोबेबिलिटी ऑफ प्रॉफिट भी बढ़ के बहुत ही ऊपर चले आएगा। बट इस स्ट्रेटजी का एक ही प्रॉब्लम है, मतलब सेम स्ट्राइक प्राइस को बाय एंड सेलिंग करना, तो इसका एक ही प्रॉब्लम है कि मार्केट अगर भिक्स बहुत ही लो गया तो तब जाकर आपका ये बीच का लॉस भी बड़ा हो जाता है, राइट। बट नॉर्मली जिस जगह पे भिक्स अभी है उससे इतना दस पंद्रह परसेंट कम हो जाने का चांस लगभग नहीं है, तो ये स्ट्रेटजी किया जा सकते हैं। और फिर भी अगर आपको लग रहा है कि मार्केट अगर इस साइड पे यानी कि ये मिडिल पे, अगर नॉर्मली ये दोनों साइड पे मार्केट बहुत कुछ खास जाता नहीं है, बट फिर भी वो जाएगा तो हमको क्या करना है I will show you. But इधर मिडिल पे मार्केट अगर ये किसी कारण भिक्स लो हो गया and market is going to give you a good amount of loss, तो इन सच सिनेरियो हमको क्या करना चाहिए ये मैं आपको दिखाने का कोशिश करता हूँ। देखिए ये मैंने एक ट्रेड है आयरन फ्लाई, मैंने डाला था लगभग थर्टी फर्स्ट में ढाई बजे के आसपास, जो I think इससे पिछले वीडियो पे मैंने आप लोगों के साथ शेयर किया था। एंड इधर I think आपको दिख भी रहा है कि मार्केट आज जो शार्प फॉल किया, मार्केट इधर ही क्लोज हो गया एग्जैक्टली जहां पर हमने बनाया था वहीं फोर्टी फोर थाउजेंड के करीब करीब। तो इससे हमारा ये पंद्रह से सोलह या सत्रह परसेंट के करीब करीब प्रॉफिट दिखा रहे हैं। ओके, तो अभी मैटर ये है कि जब भी हम ये वाला एक ट्रेड बनाएंगे जो कि हमने पिछले हफ्ते इधर बनाए थे और ये मुझे लॉस दे रहा था आठ हज़ार के करीब करीब, ओके, और वो भी दस लॉट पे आठ हज़ार का लॉस दे रहे हैं, और इधर ये दस लॉट पे मुझे प्रॉफिट दे रहे हैं एक लाख से ज़्यादा, यानी कि पर लॉट ये आयरन फ्लाई मुझे दस हज़ार से ज़्यादा प्रॉफिट दे रहे हैं, राइट। तो हमको एक ही चीज़ करना है कि ये वाला जो पिछला हफ्ते का ट्रेड जो मैंने डाला था जो कुछ इस टाइप का दिख रहा था, बट अभी एक्सपायर हो जाने के कारण ये प्रॉपरली दिखा नहीं रहा है, इसलिए मैंने इस ट्रेड के ऊपर ही आलोचना कर रहा हूँ कि देखिए इधर कुछ करना नहीं है, बस इधर ये वाला जो एक आयरन फ्लाई है वो एक इधर डाल देना, और आयरन फ्लाई को वो एक अलग अकाउंट पे हम डाल सकते हैं। इससे क्या होगा कि नॉर्मली मार्केट हमारा क्या करेगा, इधर इधर जाएगा तो प्रॉफिट होगा, इधर भी प्रॉफिट होगा, और बीच में अगर किसी कारण ऐसा घूमता रहा बहुत देर तक तो भी ये हमको अच्छा खासा एक प्रॉफिट दे जाए। जैसे कि मैंने इधर दिखाया कि इधर दस लॉट पे जो पिछले हफ्ते हमने ट्रेड डाले थे सेम ही स्ट्रेटेजी का, ये पिछले हफ्ते वाला वही आठ हज़ार दो सौ का ये एक सेल बाई और आठ हज़ार।
आठ सौ पचास का सेल और बाई। तो इधर ये मुझे अगर दस ग्यारह हज़ार का लॉस दे रहा होगा इन द मिडिल सेक्शन, तो हम क्या करेंगे कि एक लॉट से अगर हम ये बना लेते, एक लॉट, दस लॉट का बात ही नहीं है, एक लॉट से भी अगर हम ये बना लेते और इसको मैनेज करना हमको आते हैं तो ओबियसली इस ट्रेड के ऊपर ये बनाकर हम अच्छा खासा एक प्रॉफिट कर सकते। So it all depends up to you कि आप इसको कैसे देख रहे हैं, कैसे देखना चाहेंगे। और मार्केट किसी कारण इस साइड या इस साइड किसी एक साइड चले भी आए हैं तो आपको एक ही चीज करना है कि इन सच सिनारियो अगर मार्केट किसी एक साइड चले आ रहे हैं तो जिस साइड मार्केट आ रहे हैं पूरा उस साइड को अगर मार्केट मान लेते हैं कि कल इधर से थोड़ा ऐसा करके पुट साइड की तरफ चले आ रहे हैं, तो हम कर हमारा काम होगा कि ये वाला जो जगह है, जब इस पार्टिकुलर जगह के ऊपर मार्केट चढ़ने लगेगा, you will see your overall put side in good profit, you will book that put side and इसको लेकर और भी दूर पे फिर से ये पुट साइड को पहले बुक कर लेंगे और ये दूरी पर फिर से ये पुट जो है ये आप बना देंगे, मतलब इतना दूरी पे it will look some kind of like this. Okay, बस यही करना है आपको। और कॉल साइड का जो ये सेल है इसको भी आप धीरे धीरे और पास ला सकते हैं, ये बीच का जो भी लॉस है इस सेक्शन को मिटाने के लिए। तो this is how you can make some profit out of it. और बीच में अगर रह गया तो ये वाला जो एक नॉर्मल आयरन फ्लाई है ये इसके साथ मिला कर करेंगे तो it will give you a good profit. Okay, ऐसा करेंगे तो it will give you a very very good profit, क्योंकि most of the time market इसके बाहर जाने का खतरा कम होते हैं, इसके अंदर रहने का खतरा ही ज़्यादा हो। तो this is how you can manage all this things. तो I hope कि मैंने आप लोगों को अच्छे से समझा पाया हूँ कि आपको मार्केट में अल्टीमेटली करना क्या है, चाहे इधर आपका जो भी डिफरेंट स्ट्रेटजीज है या फिर कौन सी वेब पर भी मार्केट चल रहे हैं, you can make such kind of strategies. और दो स्ट्रेटेजी को मिलाकर अगर आप चलेंगे तो ऑब्वियसली आप प्रॉफिट पे रहने का चांस ही बहुत ज़्यादा है कंपेयर टू द लॉसेस. और इधर से जो भी हमको छोटा मोटा प्रॉफिट मिल रहा होगा, ऐसे ही कुछ छोटा मोटा प्रॉफिट से हम क्या कर सकते हैं कि इससे हम कोई इंट्राडे कर सकते हैं, कोई एक्सपेरिमेंट कर सकते हैं, कोई नया strategy. Okay, this is how we can grow our account. तो I hope कि मैंने आप लोगों को प्रॉपरली समझाए हैं। तो आप लोग भी काइंडली लाइक कीजिए, शेयर कीजिए अपना दोस्तों के साथ और बताएं कि आप लोगों को हमारा ये वीडियो कैसा लगा। तो अभी के लिए इतना ही, फिर मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो।